लोकसभा चुनाव 2024 के नतीजे आ चुके हैं, नई सरकार के गठन की तैयारियां चल रही है, लेकिन इस सब के बीच उत्तर प्रदेश की एक सीट ऐसी है जिसकी चर्चा न केवल देश के बाकी इलाकों में बल्कि भारतीय जनता पार्टी के ही जो कार्यकर्ता है उनके बीच में सबसे ज़्यादा है। ये सीट है Ayodhya. चर्चा ये है कि एक चर्चा तो ये है कि BJP पूर्ण बहुमत हासिल नहीं कर पाई, क्या उसकी वजह रही, लेकिन एक चर्चा ये है कि Ayodhya की सीट भाजपा कैसे हार गई। कोई उस सीट की हार को भाजपा की सबसे बड़ी टीस बता रहा है तो कोई कह रहा है कि Ayodhya के लोगों ने भाजपा के साथ गद्दारी की। दोनों ही तरफ से दोनों ही तरह के कमेंट आ रहे हैं। हम आ, हमारे जो साथी हैं अभिनव, जो ग्राउंड पर गए थे, Ayodhya पहुंचे थे, उनसे समझने की कोशिश करेंगे कि आखिर Ayodhya में भाजपा के हार की वजह क्या रही, Ram Mandir इफेक्ट की जिसकी बात की जा रही थी वो वहां पर क्यों काम करता हुआ नहीं दिखा, और आ, क्या कारण रहा कि इतने बड़े अंतर से भारतीय जनता पार्टी ने Ayodhya की सीट पर हार का सामना किया।
देखिए, पहली चीज़ तो मुझे इस बात से बिल्कुल आपत्ति है कि जो ये कह दे कि किसी ने गद्दारी की या जिताया हराया। भाई, देश की जनता है, वो अपना लीडर, अपना नेता तय कर सकती है। और Ayodhya जो है, उसकी जो परिकल्पना है, वो Ayodhya Faizabad की सीट है। पूरी सीट पे आप सिर्फ ये फैक्टर कह दो कि नहीं, देखिए दोनों तरफ से जो बातें कही जा रही है कि लोगों ने जो है दगा दे दिया, दगा नहीं दिया, लोगों के अपने मुद्दे थे, अपने मुद्दों पे उन्होंने वोट किया। आपको Ayodhya में हार का एक्चुअल वजह समझनी चाहिए, कॉम्बिनेशन समझना चाहिए, जो वजह रही वहाँ की। मैं आपको कुछ ग्राउंड के तथ्यात्मक चीज़ें बताऊंगा, कुछ डेटा, कुछ आंकड़ों और कुछ बयानों और दावों के आधार पे। भारतीय जनता पार्टी ने Lallu Singh को वहाँ से चुनाव लड़ा है, जो वहाँ से कई बार के सांसद रहे, और बीज समाजवादी पार्टी ने पहली बार प्रयोग किया उस सीट पर, और प्रयोग में ये किया कि पहली बार सामान्य सीट पर एक एससी समुदाय से आने वाले व्यक्ति को चुनाव लड़ा है, Awadhesh Prasad जी, जो वहां से अब सांसद बन चुके हैं, उससे पहले वो वहां से विधायक थे। Ayodhya की जो एक सीट है, देखिए जब
वो वीडियो भी मुझे याद आ रहा है जब आप ये बात करें कि akhilesh yadav उनके लिए प्रचार करने पहुंचे थे और उन्होंने कहा था कि पूर्व विधायक, तो वो एकदम शौक हो गए कि मैं अभी वर्तमान में भी विधायक हूं, तो उन्होंने कहा कि आप पूर्व
वो वीडियो बहुत ज़्यादा वायरल है और उसको कहा गया कि ये वीडियो जो है एकदम से जैसे आदमी के सदाकत हो जाए उस तरीके की चीज़।
सरस्वती जुबान।
हाँ, तो अब आपको पहले Ayodhya को समझना होगा। Ayodhya उतना भर नहीं है जितना टीवी में दिखाया जाता है, या सिर्फ मंदिर के आसपास जो डेवलपमेंट हुआ उतना भर Ayodhya नहीं। Ayodhya बहुत बड़ी ग्रामीण सीट है, Ayodhya कोई शहरी सीट नहीं है। पहली चीज़ें समझना होगा। Ayodhya के मुद्दे क्या रहे उस पर बात करेंगे, लेकिन मैं पहले बता दूं, Ayodhya में पांच विधानसभा लगती है: Ayodhya, रुदौली, मिल्कीपुर, बीकापुर, दरियाबाद। इसमें कोई दो राय नहीं है कि भारतीय जनता पार्टी के लिए बड़ा सेटबैक है, बड़ी हार है, क्योंकि Ram Mandir BJP का एक बड़ा मुद्दा था, इससे आप इनकार नहीं कर सकते, और वो मुद्दा चला नहीं, कम से कम Ayodhya का नतीजा देख करके और Ayodhya के आसपास की दस पंद्रह सीटों का नतीजा देख करके, क्योंकि उधर Ayodhya से आप जैसे ही दाहिनी तरफ बढ़ना शुरू करेंगे तो भारतीय जनता पार्टी वो सारी सीटें हार गई। Ayodhya में जो मैं पांच लोकसभा की विधानसभा की बातें कर रहा हूँ, तो मंदिर जो है वो एक विधानसभा में, वो हो गई Ayodhya विधानसभा। उसके बाद रुदौली, मिल्कीपुर, बीकापुर, दरियाबाद, इन पांचों में से चार विधानसभा भारतीय जनता पार्टी ने 2017 के चुनाव, 2022 के चुनाव में जीती। एक मिल्कीपुर हार गए थे, मिल्कीपुर से ही Awadhesh Prasad जो अभी सांसद बने हैं वो विधायक थे। ये एक जी सपा से ये एक प्रयोग था। प्रयोग को बल तब मिला जब एक संविधान इफेक्ट चुनाव में नजर आने लग गया। अब जो Lallu Singh की हार की सबसे बड़ी वजह बताई जा रही है वो इकलौता उनका बयान जिसमें उन्होंने कहा संविधान बदलेंगे, बदलना चाहिए या उसके लिए ज़रूरी मत चाहिए, 400 पार होना है। ये चीज़ उनके खिलाफ गई क्योंकि Ayodhya में बड़ी संख्या में दलित मतदाता है और खासकर कि गैर जाटव मत दलित जो 2022, 2022, 2019 और 2014 जिसमें पासी बिरादरी आती है, जिसमें कोरी बिरादरी आती है, जिसमें वाल्मीकि आते हैं, ये तमाम लोग भारतीय जनता पार्टी के साथ थे। अब जब ये बयान गया और प्लस इन्होंने अपने एक तो अपनी जो Awadhesh Prasad जी हैं वो पासी बिरादरी से आते हैं, उनका एक बड़ा वोट बैंक उस इलाके में ऑलरेडी मौजूद था, तो उसको एक पंपअप मिला। पंपअप का नतीजा क्या हुआ, दो तीन और फैक्टर हैं उस पर भी मैं आऊँगा। पंपअप का नतीजा ये हुआ कि Ayodhya विधानसभा और रुदौली विधानसभा, ये दो अगर मतलब इन विधानसभाओं में जैसे ये चार बाकी विधानसभा ग्रामीण है, Ayodhya शहरी विधानसभा है। Ayodhya का अगर आपको मैं नतीजा दिखाऊं सबसे पहले तो जो Ayodhya Ayodhya का नतीजा है, इलेक्शन ई ई सी आई पे जाना होगा हमें।
इलेक्शन ईसीआई
अगर मैं Ayodhya का दिखाऊं तो मार्जिन आप देखिएगा कितने मार्जिन से चुनाव भारतीय जनता पार्टी वहां हारी है। उसके बाद आपको सारा आ, सारा कुछ समझ में आ जाएगा कि वो चुनाव क्यों हारे हैं। यूपी में अगर हम जाते हैं, ये रहा यूपी और ये रहा Ayodhya, Faizabad सॉरी। अच्छा, लोकसभा का नाम Faizabad है, ये भी कई लोग कंफ्यूज करते हैं। तो ये रहे Faizabad lok sabha. यहाँ चौवन यहाँ चौवन हज़ार पाँच सौ सड़सठ वोटों से भारतीय जनता पार्टी चुनाव हार गई और जीत किसको मिली? जीत मिली समाजवादी पार्टी के Awadhesh Prasad को। यहाँ पे BSP ने छियालीस सौ वोट स्कोर किया, छियालीस हज़ार माफ़ कीजिएगा। अब आपको मैं पुराना आंकड़ा दिखाता हूँ। देखिए, जो लोगों को लगता है वैसा Ayodhya, मैं फिर शुरू से मैं कहा कि जब 2019 में भारतीय जनता पार्टी बहुत सारी सीटों पे चार लाख, पाँच लाख, छः लाख के मार्जिन से जीती थी, तब भी जो Faizabad lok sabha है वो पैंसठ हज़ार के मार्जिन से ही भारतीय जनता पार्टी जीती थी। अब 19 के चुनाव में जब सब जगह तीन तीन लाख, ढाई लाख, चार लाख, मतलब टीयर थ्री की जो सिटी बताई जा रही थी वो डेढ़ लाख से जीते थे, सीट जिसको बताया जाता था।
2019 के चुनाव में।
अब आप देखेंगे तो पिछली बार यहाँ पे समाजवादी पार्टी और बसपा का गठबंधन था, तब बयालीस परसेंट वोट मिले थे।
और 48 परसेंट वोट इनको मिले थे। तो पैंसठ हज़ार का ही गैप है, मार्जिन पैंसठ हज़ार चार सौ सत्तर का था और कांग्रेस का गैप, कांग्रेस के तिरपन हज़ार थे। तो अगर आप कांग्रेस का इस बार ऐड कर दें समाजवादी पार्टी के खाते में और बसपा का हटा दें तब उतना ही हो जाता है। लेकिन बसपा का जो वोट बैंक हुआ करता था किसी ज़माने में, 2014 के इलेक्शन में देखेंगे तो बसपा को यहाँ एक लाख इकतालीस हज़ार वोट मिले हैं और इस चुनाव में वोट कितने मिले हैं, वो छियालीस हज़ार मिले। तो ये सीधा सीधा इफेक्ट ये है कि दलित वोट जो है वो छिटक गया इनसे बुरी तरीके से। और उसका नतीजा अब मैं आपको विधानसभा वार दिखाता हूँ। ये विधानसभा है Ayodhya. Ayodhya में भारतीय जनता पार्टी हमेशा अच्छे मार्जिन से लीड करती थी। यहाँ एक लाख चार हज़ार, एक लाख चार वोट जो है वो गठबंधन को मिले और एक लाख चार हज़ार छः सौ इकसठ वोट इनको मिले। तो ये एक इनकी सीट, मतलब सिर्फ चार हज़ार से यहाँ लीड ले पाए। बाकी रुदौली में ये हारे, मिल्कीपुर में ये हारे, बीकापुर में ये हारे और दरियाबाद में ये हारे। मिल्कीपुर जो उनकी खुद की विधानसभा है Awadhesh Prasad की, वहाँ पे बहुत ज़्यादा लीड नहीं ले पाए, वो यहाँ पे तकरीबन आठ हज़ार की लीड ले पाए हैं। लेकिन रुदौली में उनको ठीक लीड मिली। यहाँ पे मुस्लिम, यादव और पासी मिलके एक मजबूत कॉम्बिनेशन बनाते हैं इन सभी सीटों पे। और उसके अलावा जो बाकी दलित बिरादरियां थी उन्होंने इसको अपने अस्मिता का चुनाव बना लिया। और मेरी कई दलितों से वहाँ बात हुई जो वहाँ के क्लोज ऑब्जर्वर हैं, तो उसमें एक अजय आज़ाद नाम के व्यक्ति हैं जो पुराने छात्र नेता रहे हैं, अभी भी अब अब छात्र नेता नहीं है। तो उन्होंने एक बात बोली जो रिजल्ट में वोटिंग के बाद मेरे से एक बात कही कि अभिनव जी, दलित के लिए जो है संविधान से बढ़ के कुछ नहीं है, बाबा साहब ने जो लिखा है उससे बढ़ के कुछ नहीं है, जो दलित बिरादरी का वोट है। तो भ, जो भगवान है, भगवान राम को प्रणाम करके दलितों ने संविधान चुन लिया। ये बात उन, उनके उनका ऐसा कहना था, मैं उनको हूबहू कोट कर रहा हूँ। तो एक चीज़ ये हो गई। दूसरी चीज़, क्या सिर्फ दलित बिरादरी के वोट ही इनके खिलाफ मिले? ऐसा नहीं है, बाकी सभी बाकी और बिरादरियों के वोट भी इनके खिलाफ मिले। क्योंकि Ayodhya, अगर मैं Ayodhya, अगर सिर्फ Ayodhya विधानसभा की मैं बात करूं तो Ayodhya विधानसभा चुनाव, Ayodhya Ayodhya की जो विधानसभा है वहाँ पर पिछली बार BJP को अच्छी लीड मिली थी और साठ सत्तर हज़ार की लीड Ayodhya से मिलती थी। मिल्कीपुर, रुदौली, ये थोड़ा मुस्लिम बाहुल क्षेत्र है, तो यहाँ पे भारतीय जनता पार्टी वैसे भी पीछे होती है। पिछली बार आप देखेंगे तो समाजवादी पार्टी यहाँ पे Ayodhya में फिर भी तिरानवे हज़ार वोट लेकर गई थी विधानसभा में और एक लाख तेरह हज़ार वोट मिले थे वेद प्रकाश गुप्ता को। लेकिन अब वो चीज़ घट के कहाँ पे आ गई, एक लाख एक लाख चार हज़ार पे। तो पहली चीज़ तो ये Ayodhya विधानसभा हारे, दूसरी चीज़ ये बाकी विधानसभाओं में पीछे रह गए।
अब ये जो कहा गया कि वहाँ जो घर तोड़े गए और उसकी वजह से हारे, देखिए जो
एक वो वीडियोस वायरल हो रहे हैं ये कहते हुए कि Ayodhya के लोगों के साथ आपने बुरा किया इसीलिए आपको माफ़ किया जाएगा।
पहले हाँ।
हालांकि उसमें से कुछ वीडियो हमारी फैक्ट चेक टीम भी उसका फैक्ट चेक कर रही है, वो Ayodhya के है ही नहीं।
लखनऊ का है, वो वीडियो लखनऊ का है, लेकिन ये जो घर तोड़े गए इसको लेकर के लोगों में शिकायत थी कि भाई हमको मुआवजा कम रेट पे मिल रहा है। सबसे बड़ी बात जो अधिकारियों के प्रति नाराज़गी थी कि Ayodhya जो एक नगर पालिका थी, नगर नगर निगम जो है वो बहुत छोटा एरिया था। बाकी जब उसका विस्तार होने लगा, एयरपोर्ट बना और भी तमाम चीज़ें, Ayodhya में इसमें कोई दो राय नहीं है कि कमाल का डेवलपमेंट हुआ है मंदिर के बनने के बाद। लेकिन क्या उस डेवलपमेंट पे वोट मिला? उस डेवलपमेंट पे वोट भी मिला। नाराज़गी जो पेपर लीक की थी, जो नाराज़गी ये संविधान को लेकर के थी, जो नाराज़गी गांव में किसानों में, इस बात की चर्चा भी कोई नहीं कर रहा है, जो सांड घूम रहे हैं खेतों में, उसकी जो नाराज़गी थी, वो सारी नाराज़गी
जो 2022 के विधानसभा चुनाव में बड़ा मुद्दा था जिस पर चर्चा होती थी,
नहीं। लेकिन देखिए बड़ा 2022 के चुनाव में दो तरह की चीज़ें थी। 2022 में जब कोई किसान बोलता था कि सांड परेशान कर रहे हैं, घूम रहे हैं खेतों में, तो दूसरा उसी में से एक निकल के आता था, कहता था सांड योगी मोदी छोड़े हैं। ये बात हम ग्राउंड की बात बता रहे हैं। लेकिन इस बार जब मैं Ayodhya में था तो इस बार वाकई लोग त्रस्त हो गए थे, क्योंकि वो अपना खेत की रक्षा कर रहे थे, वो अपने खेत को उनको बचाना था। उनके जो जो बात है कि गौशालाएं बनाई जाएंगी, गौशालाएं उस तरीके से बनाई नहीं गई, उस तरीके से फंक्शनिंग नहीं है। और ये आपको अगर ये मैप अगर मैं दिखाता हूँ आपको, इधर दिखाना ज़रा, आप देखो ये जो मैप है, ये Ayodhya लोकसभा ये है Faizabad, आप इसके आसपास की सारी सीटें देखो, ये रही ये बाराबंकी, ये रही सीतापुर, ये अमेठी रायबरेली, और उसके बाद आप इधर बढ़ते जाइए सुल्तानपुर, अंबेडकर नगर, अंबेडकर नगर में Ayodhya की एक विधानसभा आती है, इसकी भी बात मैं करूंगा बाद में, प्रतापगढ़, इधर पूरी सीटें हार गए।
जो रेड में है,
सिर्फ ये गो हाँ भाजपा के कांग्रेस है।
जो रेड है वो सपा की है, जो ऑरेंज है वो भाजपा है और जो ब्लू है वो
तो ये ये जो सीटें हैं गोंडा, कैसरगंज और बहराइच, ये तीन सीटों पे भारतीय जनता पार्टी बच गई। यहाँ पे श्रावस्ती में हार हो गई। इधर की सीटें जो हैं ये खीरी, और ये तो खैर बहुत दूर हो जाता है, लेकिन ये गोंडा कैसरगंज आसपास की सीटें, यहाँ पे भी कैसरगंज में BJP को बहुत मेहनत करनी पड़ी। तो ये अब आप ऐसे बाहर से जो दूसरे राज्यों से मैं देख रहा हूँ कि Instagram पे या तमाम जगहों पे पोस्ट करके कि Ayodhya के लोगों ने गद्दारी कर दी, भाई जनता है, जनता किसी की गुलाम तो है नहीं। या
मुझे एक एक सवाल और पूछना था इसके अलावा कि क्या जो Lallu Singh है उनके अगेंस्ट भी एंटी इनकम्बेंसी थी कि इतने
जी मैं Lallu Singh से व्यक्तिगत नाराजगी भी थी ना लोगों की, वो आप उसको आप कैसे भूल सकते हो। Lallu Singh से व्यक्तिगत नाराजगी थी और ये भारतीय जनता पार्टी के कई सारे सांसदों से व्यक्तिगत नाराजगी थी जो नतीजों में दिखा। Lallu Singh जो है 2014 में जीते, 19 में जीते, इससे पहले 1999 में जीते, तो तीन बार वो सांसद बन चुके थे इससे पहले। तो एक हो जाता है ना कि भाई इतने बार से आप जीत रहे हो तो व्यक्तिगत नाराजगी भी।
संजीव बालियान का भी केस ले ले अगर।
हाँ, तो अब आप देखिए जो है, तो अब क्या है कि अब मैं आपको यहाँ पे जो समाजवादी पार्टी के विनिंग candidate हैं उनकी बाइट आई है, मैं उसको सुनाता हूँ। जो मैं बता रहा हूँ कि भाई जो जो अतिक्रमण जो हटाए गए या फिर जो डेवलपमेंट के लिए ज़मीनें ली गई, हाँ तो मैं नगर निगम वाली जो बात कर रहा था, तो नगर निगम छोटा था, नगर निगम के एरिया जो वहाँ के लोगों ने फीडबैक दिया वो एरिया बड़ा था, उसको आपने नगर निगम में को शामिल कर लिया ग्रामीण इलाकों को। तो ग्रामीण इलाकों में होता है मुआवजा का ये फॉर्मूला है कि अगर शहर की सीट है तो आप दो गुना मुआवजा देंगे, और अगर गांव की गांव की शहर की ज़मीन है तो दो गुना, और शहर गांव की ज़मीन है तो चार गुना, और शहर की ज़मीन है तो दो गुना। शहर की ज़मीन और गांव की ज़मीन के सर्कल रेट में अंतर होता है। वो जो ज़मीनें गांव से शहर में जिनको बनाया गया उसका सर्कल रेट बढ़ाया नहीं गया, जो सर्कल रेट गांव का था उसी को आपने डबल करके दिया। तो ये एक मुद्दा वहाँ पे था और लोगों में इसको ये दिखा, लेकिन क्या उसने हरवा दिया ये बात मैं मतलब जो वहाँ के जानकार लोग हैं उससे वो उतना मानने को तैयार नहीं, क्योंकि उससे बहुत सारे लोगों को रोजी रोटी भी मिली है। लेकिन जो बहुत लोगों की जिनकी दुकानें उजड़ी हैं और जिनको मुआवजा कम मिला है, कहीं ना कहीं नाराज़गी तो रही होगी, लेकिन वो सिर्फ वो कोई वजह थी, ऐसी कोई बात नहीं है। वो दो चार तबका हो सकता है और बहुत बड़ा एरिया नहीं है वो।
मतलब तमाम और फैक्टर्स थे इसके अलावा आप ये ऐड
मैं मैं आपको बता रहा हूँ कि वो बहुत बड़ा एरिया नहीं है, छोटा एरिया है। प्लस जो है आप देखिए, अब इसको BJP की बड़ी हार इसलिए बोली जा रही है कि भाई आप देखेंगे कि भारतीय जनता पार्टी बाकी सीटों पे और ज़्यादा मार्जिन से हारी, लेकिन Ayodhya थोड़ा प्रेस्टीज का इशू था, इनके लिए मुद्दा था। दूसरी चीज़, प्रधानमंत्री पिछले चार महीनों में तीन बार गए, उसके बाद प्रधान सीएम योगी तो मुझे लगता है कि कम से कम चार महीने में नहीं कुछ तो सौ बार गए होंगे Ayodhya.
और 22 जनवरी एक बड़ा इवेंट था और उसमें भाजपा के तमाम नेता, देश के तमाम सेलिब्रिटीज, हर किसी को इनवाइट मिला था। और Ayodhya अपने आप में, मतलब वो Ram Mandir चुनाव से पहले एक बड़ा मुद्दा उसको समझा जा रहा था, मीडिया में भी इसकी चर्चा थी कि इसका न केवल Ayodhya पे बल्कि उत्तर प्रदेश के तमाम और क्या देश के तमाम सीटों पे इसका इफेक्ट दिखेगा।
वो इफेक्ट दिखा नहीं दिखा, वो पॉलिटिकल जो एनालिसिस है वो करते रहे। पर्टिकुलर मैं Faizabad सीट की बात कर रहा हूँ, देखिए वो दिख रहा है कि वो वो उतना फ़ायदा भारतीय जनता पार्टी को नहीं हुआ, लेकिन जो हार हुई और उसके बाद जो ये Awadhesh Prasad जो वहाँ से सांसद बने हैं, इनकी बात आप सुनिए, ये इन ये कुछ आरोप लगा रहे हैं।
क्या ऐसा किसका आशीर्वाद मांगते हैं?
ये हमने नहीं जीता है, इस क्षेत्र की महान जनता ने, देव तुल्य जनता ने जिताया है, हमने नहीं जीता।
टोटल देश में विश्व भाजपा की कार्यशैली कार्यशाला मानी जाने वाली Ayodhya को आपने विजय किया है।
सब पोल पट्टी खुल गई। जो ढका तोपा था, Awadhesh Prasad जैसे दिल्ली पहुंचेंगे, सारा देश दुनिया जानेगी। वेट,
उनका कहना था कि जो राम को लाए हैं उनको हम लाएंगे।
ये तो पूरी तरह से बहुत झूठा है, उसी तरह झूठा है। सूरज जो है पूरब निकलता है, पश्चिम बैठता है, और कोई कहे सूरज दक्षिण को तो Nobody can believe. वो ऐसे है, ये ये राम को लाए हैं, राम के लाने वाले लोग हैं। राम तो बहुत हजारों लाखों वर्ष पहले आ चुके हैं। राम तो जन जन में है, राम को कोई लाए नहीं है। ये तो राम को लाने वाले नहीं हैं, राम के नाम पर व्यापार करने वाले लोग हैं। ये पोल पट्टी सब खुल गई, देश जान गया ये राम को लाए हैं। ये तो खुद राम बन रहे थे। क्या क्या प्रधानमंत्री जी सोच रहे थे, हम अवतार लिए हैं, हम अवतारी हैं, ये स्वयं राम बन रहे थे। ये तो ढोंगी लोग हैं।
प्रधानमंत्री ने तीन बार लगातार Ayodhya का दौरा किया, कैसे देखते?
प्रधानमंत्री जी तीन बार आए, प्रधानमंत्री खुद यहाँ से लड़ना चाहते थे, रोड शो भी किया, लेकिन तमाम रिपोर्ट जो इनको जाती है खुफिया, ये रिपोर्ट में गई कि विपक्ष का उम्मीदवार जो है जमीनी है, ईमानदार है, लोकप्रिय है, ये सीट सिक्योर नहीं है, इसलिए पैर इन्होंने पिछाड़ लिया।
तो ये इन्होंने जो आरोप लगाया, ये ये बात थी। तो आ, कुल मिलाकर के अभी इस पे भारतीय जनता पार्टी के Ayodhya को लेकर के समीक्षा होगी, ज़रूर होगी, और उनकी तरफ से क्या प्रतिक्रिया आएगी वो भी हम दिखाएंगे, ज़रूर दिखाएंगे वहाँ पे। आ, Ayodhya से ही विधायक रहे हैं पवन पांडे, उन्होंने भी कई सारे, उन्होंने भी वीडियो जारी करके जो ये Twitter पे ये चल रहा था, मैं देख रहा था, जैसे मैं आपको एक ट्वीट अगर दिखाऊं तो उसमें आ, कुछ लोगों ने जो ट्वीट किया कि जैसे ये एक भाई साहब हैं, इन्होंने कहा कि Ayodhya में अस्सी परसेंट हिंदुओं की आबादी है, भाजपा पाँच सौ वर्षों बाद Ayodhya में Ram Mandir बनवाया, इसके बावजूद भाजपा प्रत्याशी Ayodhya से हार गए, क्यों हिंदुओं क्यों, प्रोफेसर सुधांशु त्रिवेदी, इन्होंने अपना नाम लिख रखा है। इसके अलावा और भी मैं बहुत सारे लोगों को देख रहा था, वो इस तरीके के ट्वीट कर रहे थे। देखिए, जनता के मुद्दे जो है वो बहुत सारे हैं,
लोगों के व्हाट्सएप स्टेटस पे इन सब पर, मतलब जो Ayodhya से है नहीं, Ayodhya के बाहर के लोग ये बात
सब पूरे, हाँ, ये बाहर के लोगों के लिए एक शॉकिंग वैल्यू है कि Ayodhya कैसे हार गए। मैं कहता हूं कि आपको इतना चौंकना नहीं चाहिए, आपको थोड़ा एनालिसिस करना चाहिए। मैं मैंने शुरू में बताया कि भाई 2019 में भी जब सब जगह आप एक लाख, दो लाख, डेढ़ लाख से जीत रहे थे, तब आप जो तीन लाख, चार लाख, पाँच लाख, तब भी आप पैंसठ हज़ार से जीते थे। तो एक कास्ट इक्वेशन वहाँ पे मजबूत है और एक जो बड़ी बिरादरी जो जो भारतीय जनता पार्टी को वोट करती आई थी, उस बिरादरी को भारतीय जनता कांग्रेस समाजवादी पार्टी ने अपने साथ ले लिया। तो आप उसके पीछे जो वहाँ पे जो लोग हैं बहुत सारे इस, इस, इस बिरादरी से, और बहुत सारे मुद्दे युवाओं में जो मुद्दा था, ये सारे मुद्दे एक साथ मिलकर के भारतीय जनता पार्टी के वहाँ खिलाफ में गए। मैं जो बात कर रहा था कि जो वो पवन पांडे वहाँ से विधायक हैं, उन्होंने एक बयान जारी किया।
Ayodhya Faizabad का सांसद चुने जाने पर ढेर सारी बधाई और शुभकामनाएं देता हूं। सोशल मीडिया पर लिख रहे हैं प्रभु श्री राम तरक्की के खिलाफ रहे हैं। वो लगातार सोशल मीडिया पर लिख रहे हैं प्रभु श्री राम हार गए, राम का मंदिर बनाने वाले हार गए, हिंदू हार गया। अरे प्यारे भाइयों, बगैर मर्यादा पुरुषोत्तम प्रभु श्री राम की मर्जी के पत्ता नहीं हिलता, बगैर बजरंग बली की मर्जी के बगैर पत्ता नहीं हिलता। आपको अपनी समीक्षा करनी चाहिए कि आप कितने अहंकार में थे, आपके कर्म कैसे थे कि मर्यादा पुरुषोत्तम प्रभु श्री राम ने आपको Ayodhya की धरती से वापस भेज दिया। सर्वे भवन्तु सुखिनः सर्वे सन्तु निरामया, इस कल्पना के साथ, वसुधैव कुटुंबकम इस परिकल्पना के साथ, और जो हमारे प्रत्याशी Awadhesh Prasad जी हैं, उनसे बड़ा कौन सा पुजारी है? मर्यादा पुरुषोत्तम श्री राम के भक्त वो। कल मंगलवार था, सुबह हनुमानगढ़ी गए, मैं खुद मंगला आरती में तीन बजे हनुमानगढ़ी मौजूद था। हमें भारतीय जनता पार्टी से हिंदू होने का, ब्राह्मण होने का या हिंदू धर्म के लोगों की रक्षा और उनके विकास की बात करने का सर्टिफिकेट नहीं चाहिए। इसका प्रमाण हम पहले दे चुके हैं कि हमने Ayodhya को विकास के रास्ते पर हम akhilesh yadav जी की सरकार में ले गए। हमने Ayodhya का विकास किया, तरक्की कर नकारा जनता आदरणीय akhilesh yadav और इंडिया गठबंधन सोनू निगम जी, उनका था, उसकी जमीन ली जा रही थी। कितने किसानों ने सालों प्रदर्शन किया, सरजू नदी में खड़े होकर जनेऊ पकड़कर कसम खाई थी भाजपा को वोट नहीं देंगे। उनकी जमीनें ली गई, मकान लिए गए और सही मुआवजा आज तक नहीं दिया गया। ये जो रामपथ बना है, व्यापारियों के दुकान लिए गए, मकान लिए गए, तीन तीन चार चार पीढ़ियों से रहने वालों के मकान और दुकान ले लिए गए, उनके हाथ में कटोरा थमा दिया गया। परेशान है आज भी। कई गांव हैं, कुसमाहा है, धर्मपुर है, सरेठी है और कई गांव अगल बगल के हैं, तदेरा है, अटरावा है, वहां की जमीनें ली जा रही हैं, मुआवजे के नाम पे कुछ नहीं है। चौदह कोसी पचकोसी परिक्रमा के नाम पर किसानों की जमीनें ली जा रही हैं और किसानों को मुआवजे के नाम पर ठेंगा दिया जा रहा है। इसलिए किसानों ने, Ayodhya के लोगों ने, व्यापारियों ने, प्रभु श्री राम की प्रजा ने यहां से भारतीय जनता पार्टी को नौ दो ग्यारह कर दिया।
ये इस, ये इनके आरोप हैं। ये पवन पांडे वही हैं जो मैंने आपको बताया कि ये विधायक रह चुके हैं, समाजवादी सरकार में मंत्री भी रहे Ayodhya सीट से। अब जैसे लोग आश्चर्य हो रहा है ना, Ayodhya विधानसभा भी भारतीय जनता पार्टी हार चुकी है। Ayodhya में एक अच्छा स्ट्रांग होल्ड भले रहा है, लेकिन जब समाजवादी पार्टी की 2012 में सरकार बनी थी तो यही पवन पांडे वहाँ से विधायक बने थे और वहाँ से चुन करके लखनऊ पहुँचे थे। तो ये कोई ऐसे इस तरीके से सोशल मीडिया पे गैर ज़रूरी टिप्पणी नहीं करनी चाहिए लोगों को।
और भावुक होकर आपको एक सीट को सिर्फ एक फैक्टर के आधार पर नहीं देखना चाहिए। अगर आप समझना चाहते हैं किसी नतीजे को।
और और आप देखिए चुनाव जब लहर का होता है, अब देखिए मैं बार बार ये कह रहा हूँ कि दो हज़ार दो हज़ार बारह में पवन पांडे जीते थे, 2017 में पवन पांडे 26 परसेंट वोट मिला था उनको, तब वेद प्रकाश गुप्ता को उनचास पचास परसेंट वोट मिला था, एक लाख सात हज़ार के ऊपर वोट तब भी मिला था। तो आप देखिए यहाँ बसपा से वोट बटा हुआ था, एक लाख के ऊपर भारतीय जनता पार्टी का वोट है और एक ही लाख वोट वहाँ पे विपक्ष के करीब करीब है। अब आप यहाँ देखिए कि एक लाख तेरह हज़ार से जीते, फिर तिरानवे हज़ार से हारे, और सत्रह हज़ार जो है और भी वहाँ पे पड़ा हुआ है बसपा का। तो आप देखिए कि यहाँ पे बसपा और सपा का वोट मिला देंगे तो विपक्ष का वोट तो एक लाख से ज़्यादा है और भाजपा का जितना वोट है उतना ही वहाँ पे। तो वो हर बिल्कुल, तो लोगों को ये समझना चाहिए कि सब कुछ जो आप टीवी पे देखते हैं या फिर जो कैमरों के सामने दिखाया जाता है वो सत्य नहीं होता है।
अरिथमेटिक्स हर बार।
जब मैं Ayodhya के गाँव में घूम रहा था और जब मैं इसकी चर्चा लोगों से करता भी था हम लोग आपस में कि Ayodhya में एक नया नारा है। Ayodhya में नारा जो समाजवादी पार्टी के कार्यकर्ता लगा रहे थे वो ये लगा रहे थे कि ना मथुरा ना काशी, अब की Ayodhya में अवधेश पासी। तो क्यों? क्योंकि उन्होंने कास्ट कम्युनिकेशन को सेट कर रखा था, प्लस जो मुद्दे थे संविधान इफेक्ट बात की मैंने, और जो पेपर लीक, जो सांड का मुद्दा, ये तमाम मुद्दे थे, ये वहाँ पे खिलाफ गया और उसका नतीजा सिर्फ Ayodhya ही नहीं बाकी सीटों पे भी दिखा। लेकिन ये अगर कहे कि Ayodhya में विकास नहीं हुआ, Ayodhya में बहुत विकास हुआ है, लेकिन जी
और उसकी खुशी भी, मतलब मुझे याद है जब आप जनवरी में गए थे और हम जो वीडियोस देख रहे थे, इस बात की लोगों में उतना ही सहज स्वीकार्यता है कि इतना भव्य मंदिर बना, मतलब वो इस फैक्ट पर खुश भी है, लेकिन चुनावी मुद्दे उनके उससे इतर।
बिल्कुल देखिए यही यहीं पे बात हो जाती है आस्था और आस्था और मुद्दों में फ़र्क। आप वोट मुद्दों पे करते हो, आस्था आपकी व्यक्तिगत हो सकती है। जो बाकी दलों में लोग हैं या फिर जो लोग राजनीति कर रहे हैं वो भी तो हिंदू हैं, ऐसा तो नहीं है कि भाई जो बाकी पार्टी में है वो नहीं है। तो ये तमाम चीज़ें रही और इस वजह से भारतीय जनता पार्टी को यहाँ पे हार का सामना करना पड़ा। लेकिन ये हार कोई अंतिम सत्य नहीं है, हो सकता है अगला चुनाव हो तो भारतीय जनता पार्टी वहाँ से जीत जाए और भी सीटों पे जीत जाए।
और जो जीत कर गए हैं वो जैसा काम करेंगे, जैसा उनका वर्क रिपोर्ट होगा, उसके आधार पर जनता पसंद या नापसंद करेगी। मतलब अगला चुनाव ये तो है नहीं ना कि सिर्फ यही एक इफेक्ट है जो
बिल्कुल, लेकिन हाँ, इसकी इस हार की समीक्षा BJP ज़रूर करेगी और गंभीरता से करेगी।
गंभीरता से।
और एक चीज़ मैं दिखाऊं सुप्रिया, अगर वो आप लिस्ट दिखाना, अगर मुझे आप दिखा पाओ तो, जो पहले फेज़ में जिन प्रत्याशियों को डिक्लेयर किया गया था भारतीय जनता पार्टी की तरफ से, जब आप पहली लिस्ट जारी करते हो तो उसमें जो आपके लगता है कि हाँ ये जीतेंगे, उन candidate को टिकट देते हो। आप यकीन करिए कि जो पहले फेज़ में पहली लिस्ट जो जारी की गई, पहले फेज़ की बात में पहली लिस्ट जो BJP की यूपी ने जारी, यूपी से यूपी की BJP ने जारी की, वो उसमें ज़्यादातर candidate चुनाव हार गए।
मुझे याद है फर्स्ट फेज का इलेक्शन उत्तर प्रदेश का मैं कवर कर रही थी, तीन चार सीटों पे जैसा हम डिस्कस करते ही है कि क्लियर फैक्टर्स नजर आ रहे हैं कि इस बार यहाँ पर ऑपोजिशन स्ट्रॉन्ग है। वो सहारनपुर की सीट थी, वो कैराना की सीट थी, मुझे याद है हम मुजफ्फरनगर गए थे, हमने यही और हमने ये सवाल संजीव बालियान से किया भी था कि आपके खिलाफ एंटी इनकम्बेंसी के साथ साथ आपकी पार्टी के कार्यकर्ताओं की नाराजगी भी है।
जी, तो हमारा कुल मिला के मकसद ये था कि जो Ayodhya को लेकर के सोशल मीडिया पे तमाम बातें चल रही हैं, तमाम नैरेटिव्स चल रहे हैं, उसको आ, मैं कुछ फैक्ट रखना चाहता था, वो हमने आंकड़ों के ज़रिए रखा। समाजवादी पार्टी ने कई सारे आरोप लगाए हैं, BJP की प्रतिक्रिया का इंतज़ार है। BJP के कुछ कार्यकर्ताओं से भी मैं, हमारी ऑफ रिकॉर्ड बात होती रहती है, उसमें भी थोड़ी निराशा थी और कुछ कार्यकर्ताओं में ऐसी भी निराशा थी कि ये अब इस किसी और वीडियो में चर्चा करेंगे कि कार्यकर्ताओं ने क्या किया BJP के, वो भी अपने आप में एक अलग वीडियो है कि BJP का कार्यकर्ता ज़मीन पे क्या कर रहा था, वो सरकार से, अपनी ही सरकार से कितना खुश था, वो प्रशासन जो वहाँ काम कर रहा है उससे कितना खुश था। इस पे हम दूसरे वीडियो में विस्तार से चर्चा करेंगे। जी।
बहुत शुक्रिया अभिनव इन तमाम फैक्टर्स के बारे में चर्चा करने के लिए। और इस वीडियो को रिकॉर्ड करने का मकसद, जैसा अभिनव ने बताया, यही था कि जो असल मुद्दे हैं, जो ग्राउंड रियलिटी है, जो ग्राउंड से फैक्टर्स हमें समझ में आए, उस पर बात की जाए, क्योंकि तमाम व्हाट्सएप स्टेटस, Twitter के लोगों के कमेंट्स और आप जितने भी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स को यूज़ करते हैं उस पर आने वाली टिप्पणियों से इतर Ayodhya कैसा है, Ayodhya में ऐसे नतीजे क्यों आए, इसको ज़रा समझा जाए। आप इन नतीजों पर, इस बातचीत पर क्या राय रखते हैं, हमें कमेंट में ज़रूर बताइएगा। कैमरे के पीछे हमारे साथी अमित थे, मैं सोनल हूँ, मेरे साथ अभिनव थे। Lallantop देखते रहिए। शुक्रिया।